अगर आपने कभी हवाई जाज की यात्रागी होगी तो आपको यह मालूम होगा कि फ्लाइट को उनाने के लिए हम इसा दो पैलेट्स होते हैं और इसका सबसे वड़ा कारण यात्रियों की सुरक्षा है लेकिन सायद्या आप नहीं जानते होंगे कि फ्लाइट के दोनों पैलेट्स को हम इसा अलग-अलग खाना दिया जाता है उन्हें कभी भी एक जैसा खाना नहीं दिया जाता है और इसके पीछे भी एक कहानी है बाद सन 1984 की है जब एक फ्लाइट लंदन से नियॉक जा रही थी और इस फ्लाइट में करीब 120 यात्री सवार थे और सभी यात्री और फ्लू मेंबर्स को एक ही खाना दिया गया था जिसे खाकर सभी लोग फूट पैस्निंग का सिकार हो गया थी और फूट पैस्निंग से एक व्यक्ति की मौद भी हो गई थी इस फ्लाइट के दोनों पैलेट को भी काफी अधिक समस्चा कर सामना करना पड़ा था और इस प्रकार की हटनाओं से बचने के लिए फ्लाइट के पैलेट और को पैलेट को हमेशा अलग-अलग खाना दिया जाता है उन्हें कभी भी एक जैसा खाना नहीं दिया जाता है इससे अगर कभी फूट पैस्निंग की नौबत आती भी है तो कम से कम एक पैलेट सुरक्षित रहे और लोगों को सुरक्षित पहुचा सके